Class ninth के हम चैप्टर टेन के बारे में यानी ग्रेविटेशन के बारे में हम बहुत ज़्यादा बात कर चुके हैं। आज हम जो बात करेंगे वो बायंसी के बारे में है और ये लास्ट टॉपिक होगा हमारे आर्किमिडीज प्रिंसिपल का रिलेटेड, ये पूरा ही वही पॉइंट है, तो ध्यान से देखेंगे। Have you ever had a swim in a pool and felt the lighter? Have you ever drawn water from a well and felt then the bucket of water is heavier when it is out of the water? मतलब जब आप कभी भी किसी भी पूल में नहाते हो तो आप क्या महसूस करते हो कि आप बहुत हल्का महसूस करते हो। Have you ever drain water from the well and felt the bucket in the water of the heavier than in the out of the water? यानी आपने कभी भी अगर कुएँ, कुएँ समझते हो ना, पानी वाले जो कुएँ होते हैं जिसमें रस्सी डाल के खींचते हैं बकेट, अगर निकालिए तो वो पानी से बाहर आने के बाद भारी क्यों लगती है। Have you ever wonder why the ship made of iron and steel does not sink in a sea water? यानी आपने देखा होगा कि जो हमारा शिप होता है, जहाज जो होते हैं, समुद्री जहाज की बात चल रही है, वो आयरन और स्टील के बने हुए हैं, बट वो नहीं डूबते किसमें, सी वाटर में, समुद्र के पानी में। But will the same amount of the iron steel in the form of the steel one would sink. मतलब अगर उतना ही अमाउंट का हम अगर आयरन और स्टील को पानी में रख दे तो वो डूब जाएगी। These question can be answer by the taking buoyancy the contradiction. Let us the under the meaning by buoyancy by doing an activities. यानी इसमें क्वेश्चंस आपको पूछे, बायंसी का मतलब होता है एक तरीके का उछाल, समझ रहे हो ना, हिंदी में इसे उत्प्लावकता कहते हैं, वो एक अलग ज़्यादा बड़ा वर्ड हो गया। अब उछाल से संबंध रखिए, मतलब कि पानी में जो है वो जहाज़ कैसे तैर सकते हैं और पानी की जो बकेट है हमको बाहर निकालने पे क्यों हल्की लगती है, इस तरीके का उन्होंने, अ, हमको एक्सपेरिमेंट करके दिखाया है। यहाँ पे इन्होंने देखा है take a empty plastic bottle, close the mouth of the bottle with the are tightly stop it. मतलब उन्होंने कुछ कंडीशन दी है कि अगर एक प्लास्टिक की बोतल है उसको मुंह को आप टाइटली बंद कर देंगे जिसमें से एयर ना निकले, तो आप उसे अगर, उम, पानी में रखेंगे तो वो उसे ऊपर को फोर्स लगाती है। तो यहाँ पे ये पॉइंट थोड़ा सा क्लियर है, देखो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। वाई ऑब्जेक्ट फ्लोट और sink when a place on the surface of water. बात समझ में आ रही है? यानी कि पानी की जो हमारी सरफेस है उस पर रखने पे जो हमारी ऑब्जेक्ट्स हैं वो तैरते हैं या क्यों डूबते हैं, मतलब दोनों कंडीशन पूछिए कि वो तैरते हैं या फिर डूबते हैं, आखिर क्यों, ऐसा क्यों होता है। तो इसके लिए उन्होंने एक कंडीशन, अ, वाली बात को दिखाया है कि the nail sink the force due to the gravitation attraction of the earth on the iron nails pull the downwards. मतलब जो हमारी कील है, कील समझते हो ना, हाँ, वो डूब जाती है क्योंकि उसका जो फोर्स है due to the gravitation attraction of the earth, हमारा जो, अब मैं आपको पिछले वाले इसी सॉरी इसी चैप्टर में आपको बताया, जो हमारा वेट है वो डिपेंड करता है हमारे ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन के ऊपर। तो यहाँ पे क्या है कि जो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन होता है, जितना वेट मतलब वो नीचे लगाता है उतना वाटर ऊपर के लिए नहीं लगा पाता। मतलब कैसे? मतलब वाटर क्या कर, देखो हमको पता है हमारा जो वेट है वो डिपेंड करता है ग्रेविटेशनल पे, तो जितनी पावर से हमको नीचे खींचा जाएगा वो हमारा वेट होगा। लेकिन जब हम पानी में जाते हैं तो हमें एक बायंसी फोर्स हमारे ऊपर काम करता है, जिसकी वजह से हम लोग बागों को क्या अट्रैक्शन नीचे की तरफ होना चाहिए according to earth, but water की वजह से हमको वो ऊपर की तरफ धक्का लगाता है। ठीक है, उस धक्के की वजह से हम लोग ऊपर की तरफ या तो हल्का महसूस करते हैं या फिर तैरते हैं। बट कील के मैटर में ऐसा नहीं हो पाता, क्योंकि कील के, कील का एक देखिए नोक है, ये वाली नोक समझिए, जब वो पानी में डाली जाती है तो उस नोक के एरिया पे कितना फोर्स लगा सकता है वाटर, तो जितना फोर्स वो लगाता है वो उसके लिए इनफ नहीं होता, ऊपर से उसका वेट ज़्यादा होता है इसलिए वो डूब जाती है। बट उसी के कंपेयर में जब हम उसको, अ, अच्छे से बड़ा कर देते हैं तो अब उसके नीचे से एरिया पे जो हमारा वाटर है वो ज़्यादा फोर्स लगा पाता है, जिसकी वजह से वो नहीं डूबता है। बात समझ में आई? तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल ने क्या क्या एक एग्जाम्पल इसके लिए दिया हुआ है वो आप पढ़ लीजिए, आपकी बुक में है। देखो मैं पूरा डिटेल में नहीं पढ़ूंगा क्योंकि बहुत बड़ा हो जाएगा। ये देखिए, ये जो आर्किमिडीज प्रिंसिपल है इसमें इन्होंने एक बहुत ही, अ, बेहतरीन सी बात हमको समझाई है, आप इसको पढ़ लेंगे, मैं ऐसे ही समझा सकता हूँ कि इन्होंने एक क्या किया, एक पीस लिया स्टोन का, स्टोन समझते हो, पत्थर, उसका एक पीस लिया और उसको एक, अ, स्प्रिंग या रबड़ स्ट्रेच, मतलब कि एक छल्ले से या फिर कोई रबड़ वाली जो भी हमको मिल सकती है, रस्सी, रस्सी समझते हो ना, हाँ हाँ, तो वो रोप से या जिससे भी उन्होंने उसको बांध लिया। बांधने के बाद उन्होंने उसको क्या किया, लटकाया। देखो ये, ये लटक रहा है, दिख रहा है आपको लटकता हुआ, ये देख, ये वाली चीज़, ठीक है। तो यहाँ एक कंडीशन में हमने वो, अ, स्टोन को बांध के उसमें रबड़ की एक स्ट्रिप में उसमें बांध के उसको लटकाया हुआ है। तो स्ट्रिप यहाँ पे खिंच रही है क्योंकि उस पर वेट पड़ेगा तो वो लंबी होगी। उसके बाद उन्होंने क्या किया, एक वाटर का टब लिया और उसमें उन्होंने क्या किया, उसमें उसको वा-, स्टोन को उसमें डाला। देखो ये डाला हुआ है। तो यहाँ पे देखो, अभी शायद ये लेंथ आपको नहीं लग रही हो, लेकिन मैं बता रहा हूँ, जैसे ही इसने इसको पानी में डाला तो इस स्प्रिंग जो खींच रही थी, रबड़ जो थी, वो कम हो गई। कम क्यों हो गई? क्योंकि नीचे से इस पे एक फोर्स ने वर्क किया, इस फोर्स की वजह से वो क्या हो गया, थोड़ी खिंच गई, कम खिंच गई। यहाँ पे वो ज़्यादा खिंच रही थी, यहाँ पे वो कम हो गई, यानी यहाँ पे उसकी जो लेंथ है वो ज़्यादा थी और यहाँ पे वो कम हो गई। फिर उन्होंने एक और बात नोटिस की, हमने इस पानी में यहाँ तक इसको डिप किया, यहाँ किया, यहाँ किया और नीचे तक किया, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मतलब एक बार जो फोर्स यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे काम कर रहा है वो सेम था। तो ये बात यहाँ पे इन्होंने आर्किमिडीज ने बताई। इसका बहुत सारे यूज़ हैं। आप ये, ये जो पूरी हिस्ट्री यहाँ पे लिखी हुई है ये वही है, अ, कि you will find the.